औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है स्टूडेंट्स आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे हम एडवांस्ड MS Excel में pivot table का इस्तेमाल करते हैं। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही पावरफुल फंक्शन है। आज से इंशाल्लाह जितने भी आपके पास जो वीडियोस आएंगे, मैक्सिमम वीडियोस उसमें एडवांस्ड एक्सेल के होंगे। तो आज के इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जितने भी हमारे लेटेस्ट वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आप तक आ जाए। मैं आबिद मुश्ताक। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे हम एडवांस्ड MS Excel में pivot table का इस्तेमाल करते हैं। स्टूडेंट्स, ये मैंने एक टेबल बनाया है जिसमें हमने कुछ लोगों का नाम लिया है, वो लोग कहाँ किस किस डिपार्टमेंट में काम करते हैं उनका नाम लिया है। 2020 में उन्होंने कितना काम किया है, किस डिपार्टमेंट में कितना सेल किया है, 2021 में कितना किया है, ये मैंने टेबल बना के रखा है। तो pivot table स्टार्ट करने से पहले आपको ये पता होनी चाहिए कि हमें pivot table कहाँ पे स्टार्ट, एक्सेल में अगर हमें pivot table को स्टार्ट करना है तो कहाँ पे जाना है। तो इंसर्ट में हम जाएंगे, होम टैब के बाद इंसर्ट टैब पे हमें जाना है। तो स्टार्ट में ही हमारे पास आ जाएगा ये टेबल वाला। इसी टेबल में पहले ही ऑप्शन में आपका pivot table आ जाएगा। ये आप देख लीजिए, फिर से मैं दिखा रहा हूँ। होम के बाद इंसर्ट टैब आ जाएगा, इंसर्ट टैब में आपको जाना है यहाँ पे पहले ही pivot table में। तो यहाँ पे जब हम pivot table में जाते हैं तो आप देख लीजिए, यहाँ पे अगर आप देख लेंगे तो यहाँ पे आपको ये दिखा रहा है pivot table makes it easy to arrange and summarize complicated data and drill down on details। ये जो pivot table है, pivot table से एक बहुत ही पावरफुल टूल है जिसकी वजह से हम कैलकुलेट करते हैं, किसी बहुत बड़े डेटा को समराइज करते हैं, एनालाइज करते हैं, ठीक है, और उसको उस पर जितने भी हमारे पास कंपैरिजन्स हैं उनको करते हैं और जो उसका ट्रेंड होता है पैटर्न का वो चेक करते हैं। अगर फॉर एग्जांपल हमारे पास एक बहुत बड़ा डेटा होता है, बहुत सारा डेटा होता है, अगर हमें उसको समराइज करना है, उसको हमें एनालाइज करना है, उसको कैलकुलेट करना है, then it is better to use pivot table। तो यहाँ पे मैंने ये बनाया है। तो कैसे हम pivot table को इंसर्ट करेंगे, यहाँ पे आप जो भी आपके पास टेबल है, जो भी आपने बनाया है, वहाँ पे आप एक सेल को सिलेक्ट कीजिए, यहाँ पे pivot table में क्लिक कीजिए। कि मैं pivot table में गया तो ये क्या देख लीजिए आप, यहाँ पे इसने पूरे टेबल को सिलेक्ट किया, जहाँ पे डेटा है उस पूरे को ऑटोमेटिकली इसने सिलेक्ट किया। जबकि हमने सबसे पहले क्या किया था, सबसे पहले खाली हमने एक सेल को सिलेक्ट किया था, तो ऑटोमेटिकली जो ही हमने pivot table को इंसर्ट किया तो ऑटोमेटिकली इसने सिलेक्ट किया। यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शंस आते हैं, क्या क्या है, न्यू वर्कशीट, जो आपको pivot table बनाना है वो आपको नए वर्कशीट पे डाल देना है, कि जो आपका एग्जिस्टिंग वर्कशीट है उसी पे। तो better is to use the new worksheet. तो यहाँ पे हम न्यू पे ही क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। आप देख लीजिए ऑटोमेटिकली शीट 4 यहाँ पे इंसर्ट हो गया और हमारे पास ये pivot table आ गया। ठीक है, शीट 1 पे हमारे पास वही डेटा है, ऑटोमेटिकली pivot table में हमारे पास शीट 4 इंसर्ट हो गया, यह हमारे पास है pivot table. ठीक है, तो जो ही मैं राइट साइड की तरफ देखता हूँ, ये देख लीजिए यहाँ पे मेरे पास वही नेम ऑफ पर्सन जो यहाँ पे था, देख लीजिए नेम ऑफ पर्सन, डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट आ गया, सेल्स आ गया और सेल्स 2020 और सेल्स 2021। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम इस नेम जितने भी मेरे जो लोग हैं जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स में काम करते हैं उनको हम पहले यहाँ पे लाएंगे। तो मैं क्या करता हूँ, इसको एक्टिवेट करता हूँ। ऑटोमेटिकली देख लीजिए जितने भी लोग हैं, वेदर वो एजाज साहब हो, वेदर वो इरशाद साहब हो, वेदर वो गजाला हो, वेदर वो नदीम अशरफ हो, वेदर वो सबा है, सब आ गए। जितने भी लोग जिस जिस डिपार्टमेंट में काम करते हैं वो सब आ गए। उसके बाद हम वो सब आ गए, उन सब लोगों का नाम यहाँ पे आ गया। ठीक है, अब हम उसके बाद देखते हैं ये लोग किस डिपार्टमेंट में काम करते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि एक बंदा एक डिपार्टमेंट में एक से ज़्यादा लोग काम करते हो, तो वो देखते हैं। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, आप देख लीजिए जो एजाज साहब है ये खाली गारमेंट्स में काम करते हैं, एजाज साहब गारमेंट्स में काम करते हैं और बिलाल साहब फर्नीचर पे काम करते हैं। कॉस्मेटिक्स में आप देख लीजिए गजाला जी काम करती है, इदरीस फर्नीचर में काम करता है, यहाँ पे देख लीजिए जावेद जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स में काम करता है, नदीम अशरफ फिर से गारमेंट्स में काम करता है, यहाँ देख लीजिए सबा कॉस्मेटिक्स में। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, उसके बाद अगर हम देखेंगे सेल्स पे मैं क्लिक करता हूँ तो ऑटोमेटिकली आपको दिखाएगा 2020 में सेल्स में किसने कितना काम किया। आप देख लीजिए एजाज मीर जो कि गारमेंट्स में काम करता है, इतना इसने काम किया है 78,000। उसके बाद फर्नीचर में जिस 90,000 बिलाल अहमद, गजाला कॉस्मेटिक्स में 99,000, इदरीस फर्नीचर में 60,000, इरशाद अहमद 96 इलेक्ट्रॉनिक्स में एंड सो ऑन। उसके बाद हम सेल्स 2021 पे जाएंगे, वो देख लीजिए ऑटोमेटिकली हमारे पास सेल्स 2021 भी आ गया। इसमें भी ये दिखा रहा है कि किस बंदे ने किस डिपार्टमेंट में और कितना काम किया है, 20 में कितना काम किया, 21 में काम किया। मैं आपको दिखाता हूँ। अब हम इनको फिर से डीएक्टिवेट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिपार्टमेंट लाएंगे। ये मैंने डिपार्टमेंट्स का नाम लाया। यहाँ पे आप मैं जो लोग हैं उन पे क्लिक करता हूँ। देख लीजिए यहाँ पे मुझे ये फ़ायदा आया कि अगर कॉस्मेटिक्स है, कॉस्मेटिक्स में उन सब लोगों का नाम आया है जो इस डिपार्टमेंट में काम करते हैं। देख लीजिए गजाला सबा है, सादिया है या सुमेरा है, ये एक ही ग्रुप में आ गए। इलेक्ट्रॉनिक्स में मेरे पास 2 लोग काम करते हैं, फर्नीचर पे मेरे पास 2 लोग काम करते हैं, और यहाँ पे देख लीजिए जो गारमेंट्स है, गारमेंट्स पे मेरे पास 3 लोग काम करते हैं, एजाज साहब है, जावेद अहमद है, सुहेल बाबा है, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं फॉर एग्जांपल सेल्स पे क्लिक करता हूँ तो ये देख लीजिए अब अलग अलग आ गया। देख लीजिए गजाला ने जो 2020 में इतना काम किया है कॉस्मेटिक्स में, सबा जान ने इतना काम किया है, सादिया ने इतना काम किया और सुमेरा ने इतना काम किया। सेम इलेक्ट्रॉनिक्स में भी ऐसे ही दिखा रहा है किसने कितना काम किया 20 में। अब अगर हम 21 पे क्लिक करेंगे तो आप ये भी देख लेंगे कि 21 में भी किसने कितना काम किया। देखो ये जो हमारा डेटा था ये देखो समराइज भी हो गया, अभी एनालाइज भी हो रहा है और कैलकुलेट भी हो रहा है। बट अभी तो ये छोटा सा डेटा है, बट इन जब बहुत सारा डेटा होगा तो उसमें ज़्यादा मीन्स आपको फ़ायदा मिलेगा ये pivot table का इस्तेमाल करने से, ठीक है। तो फिर से हम एक दफ़ा इसको डीएक्टिवेट करते हैं। अब देख लीजिए मैं सेल्स 221 यहाँ पे लूँगा और यहाँ पे डिपार्टमेंट्स लूँगा। देख लीजिए ये मैंने लिए सेल्स 221। तो यहाँ पे आप ये मुझे क्या दिखा रहा है, ये मुझे दिखा रहा है कि कॉस्मेटिक्स में 2021 में इतना काम हुआ, इलेक्ट्रॉनिक्स में 2021 में इतना काम हुआ, फर्नीचर में 2021 में इतना काम हुआ, गारमेंट्स में 2021 में इतना काम हुआ, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, अब 21 क्लोज करता हूँ तो 20 लेता हूँ। अब देख लीजिए ये आपको दिखाएगा 20 में कॉस्मेटिक्स में इतना काम हुआ, इलेक्ट्रॉनिक्स में इतना काम हुआ, फर्नीचर में इतना काम हुआ, गारमेंट्स में इतना काम हुआ और टोटल जो इसका ग्रैंड टोटल है, टोटल इतना काम हुआ 20 में, ठीक है। तो फिर से एक दफ़ा इसको डीएक्टिवेट करते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे नेम ऑफ पर्सन लूँगा और यहाँ पे लूँगा 2021 सेल्स। अब देख लीजिए यहाँ पे ये क्या दिखाएगा मुझे, किस आदमी ने कितना काम किया विदाउट डिपार्टमेंट्स, यहाँ पे ये दिखा रहा है, ठीक है। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको जो ये pivot table है ये समझ आया होगा। ये जो pivot table है ये एडवांस्ड एक्सेल में आता है, ठीक है, तो आपको ये समझ आया होगा। तो इस pivot table में हमारे पास कुछ ऑप्शन है। फॉर एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे हम शीट 1 में जाएंगे जो हमारा ओरिजिनल डेटा था। यहाँ पे मुझे ये जो क्या कहते हैं सबा जान है, ठीक है, यहाँ पे नाम में थोड़ा गलती हो गई थी तो हम इसको ठीक करते हैं। सबा मैंने लिखा और सबा जान। अब यहाँ पे मैं इसका डिपार्टमेंट में चेंज करता हूँ, आप देख लीजिए डिपार्टमेंट हम इसको लिखेंगे गारमेंट्स, GAR, ये आ गया इसका गारमेंट डिपार्टमेंट। बट अनफॉर्चुनेटली जो ही मैं यहाँ पे जाता हूँ, आप देख लीजिए ये देख लीजिए सबा जान, यहाँ पे फिर से अभी ये कॉस्मेटिक्स में आता है। तो अगर मुझे इसको चेंज करना है, या मीन्स जो अब मैंने चेंज यहाँ पे ओरिजिनल शीट में लाई, यहाँ पे मैंने सबा स्पेलिंग मिस्टेक था वो ठीक किया, और यहाँ पे गारमेंट्स का भी जो था एक्चुअली ये कॉस्मेटिक्स डिपार्टमेंट में काम करती थी, तो अब मैंने दिखाया गारमेंट्स में काम करती। तो कैसे हम ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे चेंज आ जाएगा, उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको व्यू में जाना है, ऑप्शंस में जाना है, सॉरी ऑप्शंस में जाना है, और यहाँ पे रिफ्रेश ऑल करना है। आप नज़र रख लीजिए, जो ही मैं रिफ्रेश ऑल कर लूँगा देख लीजिए ऑटोमेटिकली, आप देख लीजिए, ये देख लीजिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देख लीजिए सबा जान, देख लीजिए सबा जान जो है अब किस में आ गया, एक तो इसका नाम भी यहाँ पे ठीक हो गया SABA, और अब जो इसका डिपार्टमेंट है that is garments. ये तरीका है, अगर आपको फॉर एग्जांपल कोई यहाँ पे चेंज लाना है तो ऑटोमेटिकली वो चेंज कैसे आ जाएगा आपके pivot table पे, आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको जाना है ऑप्शंस में और यहाँ पे रिफ्रेश ऑल करना है। ये हुआ एक चीज़। उसके बाद हमारे पास और एक चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे फॉर एग्जांपल अभी तो मैंने यहाँ पे कुछ थोड़ा सा चेंज किया, अब मैं चाहता हूँ पूरा यहाँ पे इस कॉलम को ही मैं चेंज करूँ और एक कॉलम इंसर्ट करूँ, ठीक है, या कभी रो इंसर्ट करते हैं या कॉलम इंसर्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लिखते हैं फॉर एग्जांपल सेल्स 2022, ये मैंने सेल्स 2022 लिखा, और जो मेरे पास डेटा है किसने सेल्स में कितना काम किया तो ये वो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे। अभी तो ये 2022 चल रहा है, तो किसने इस साल में अब अगस्त कितना काम किया वो मैं लिख रहा हूँ। ये जो मेरे पास डेटा था वो मैंने लिखा किसने अभी इस 2022 में अब अगस्त किसने कितना काम किया। तो यहाँ पे मैं जब जाऊँगा तो यहाँ पे मुझे अभी वही दिखाई देगा, ठीक है। अब अगर जो हमने इससे पहले वाला ऑप्शन इस्तेमाल किया था, जैसे हम ऑप्शन में गए थे तो रिफ्रेश ऑल किया था, तो नहीं आएगा। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको यहाँ पे जाना है, ऑप्शंस में जाना है, चेंज डेटा सोर्स में जाना है, यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद पूरे डेटा को सिलेक्ट करना है। देख लीजिए मैंने पूरा डेटा सिलेक्ट किया, अभी तक हमने 21 तक ही सिलेक्ट किया था, अब मैंने पूरा 22 का भी सिलेक्ट किया, ओके करता हूँ। देख लीजिए <clears throat> यहाँ पे आप मेरे पास आ गया, देख लीजिए 2022 सेल्स। अब जब मैं इस पे क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिकली वो जो डेटा था जो मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा ऐड डेटा किया था ये वाला, ठीक है, तो ये ऑटोमेटिकली मेरे पास यहाँ पे pivot table में आ गया, ठीक है। अगर आपको कभी कभार फॉर एग्जांपल एक्स्ट्रा डेटा आपको ऐड करना होगा, जैसे कोई कॉलम ऐड करना होगा या रो ऐड करना होगा, उसके लिए pivot table में वो कैसे आ जाएगा, वो रिफ्रेश से नहीं आ जाएगा, आप ऑप्शन में जाके चेंज डेटा सोर्स से आप उसको, ठीक है। तो अब अगर आपको डेटा को क्लियर करना है तो उसके लिए क्या करना है, सिलेक्ट करना है, यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे क्लियर कीजिए, क्लियर हो जाएगा। स्टूडेंट्स अब अगर हमें इस pivot table को रिमूव करना है, ये मुश्किल है। देखो अगर हम फॉर एग्जांपल ऐसे इसको रिमूव करते हैं तो मैं सिलेक्ट करते हैं हम इसको, यहाँ पे ऑल पे जाएंगे तो ये रिमूव नहीं होगा, ठीक है। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा पहले मूव कर लेंगे। जैसे हम इसको यहाँ पे सिलेक्ट करके पूरा हम सिलेक्ट कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद ऑप्शंस में जाके इसको थोड़ा मूव कर लेंगे, मूव यहाँ पे हम एग्जिस्टिंग ही रखेंगे, ओके करते हैं, ठीक है। उसके बाद सिलेक्ट फिर से एक दफ़ा कर लेंगे, उसके बाद होम पे जाएंगे और यहाँ पे क्लियर ऑल ऑप्शन पे आप देख लीजिएगा, ये जो आपका टेबल है मूव होता है, सॉरी क्लियर हो जाएगा। अदरवाइज़ ये थोड़ा मुश्किल होता है क्लियर करना। इन ऑप्शंस का आपको ख्याल रखना है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आज का जो है एडवांस्ड एक्सेल का जो एक हमारा जो pivot table का जो वीडियो था, तो मैंने आपको दिखाया कैसे हम इस pivot table का MS Excel में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की आपको समझाने की। अगर अब इस पूरे वीडियो में आपको कहीं पे भी कोई दिक्कत आती है तो या आपको समझ नहीं आता है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं, तो हम रिवर्ट बैक करेंगे, या तो आप कमेंट सेक्शन में हमें लिख सकते हैं, तो इंशाल्लाह हम जल्दी उसका जवाब देंगे। तो इंशाल्लाह आगे जो हमारे और नए वीडियो आने वाले हैं, तो इंशाअल्लाह रहमान जल्दी हम और नया वीडियो, इंटरेस्टिंग वीडियो अपलोड करेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।